जय हिंद दोस्तों, welcome back to our channel, welcome back to Jobteria. I hope कि आप लोग अच्छे होंगे और अपनी तैयारी में बेहतरीन तरीके से लगे होंगे। जी हाँ दोस्तों, सेकंड मई में जो आपका परीक्षा हुआ था वन टू फिफ्थ का इंटरमीडिएट प्रशिक्षित सहायक आचार्य का, तो पेपर थर्ड का यहाँ पे मैं एनालिसिस वीडियो लेकर उपस्थित हूँ। इस पेपर का मैं रिव्यू करूँगा सामाजिक विज्ञान का, जो 75 क्वेश्चंस आए हुए थे, पूछे गए थे आपके सेकंड मई के पेपर में। तो इसी का डिटेल जो है एक्सप्लेनेशन समझेंगे, जानेंगे और इसमें हम लोग रिव्यू करेंगे कि किस किस टॉपिक से क्वेश्चंस बने हैं, उसके अकॉर्डिंगली जो है आगे क्या आप आपको प्रिपरेशन को करना होगा। इससे पहले जो है थर्ड मई वाले जो है पेपर जो हुआ था आपका पेपर थर्ड का एग्जाम जो हुआ था उसका कंप्लीट जो है रिव्यू वीडियोज़ रिव्यू वीडियोज़ जो है इस चैनल में डल चुका है, अपलोड हो चुकी है, जिसमें मैंने सब्जेक्ट वाइज सारे जो है वीडियोज़ अपलोड कर रखा है। तो ज़रूर उसको एक बार ज़रूर चेकआउट कर लीजिएगा, बहुत ही हेल्पफुल रहेगी आपके लिए। उसकी प्लेलिस्ट भी इस चैनल की प्लेलिस्ट में जाइएगा और उसमें प्लेलिस्ट बनी हुई है सहायक आचार्य पेपर third P Y Q करके, तो उसमें जाके विजिट कीजिएगा, आपको सारे वीडियोज़ जो है मिल जाएंगे सब्जेक्ट वाइज। चलिए इस वीडियो में सामाजिक विज्ञान के 75 क्वेश्चंस को देखते हैं। देख सकते हैं निम्नलिखित में से कौन सा दक्षिण अफ्रीका के लिए अद्वितीय नस, नस्लीय भेदभाव की की प्रणाली को प्रदर्शित करता है? तो रंगभेद, कोरपोटीय चेतावनी या फिर आपका हो जाएगा यहाँ पे अनंत काल तक। तो ये रंगभेद का जो है आ, मसला चल रहा था उस समय। नेक्स्ट, निम्नलिखित में से कौन सी संस्था संविधान की व्याख्या करने और नागरिकों के मौलिक अधिकारों की रक्षा के लिए जिम्मेदार है? तो ये आपका आपका हो जाएगा जुडिशरी, ऑप्शन टू आपका करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा देश वंशानुगत राजा द्वारा शासित है और जनता की अपने अपने जो है शासकों को चुनने या बदलने में भूमिका नहीं है? तो ये है आपका सऊदी अरब, ऑप्शन टू आपका करेक्ट हो जाएगा। परिसीमन आयोग द्वारा दो 2008 में जारी आदेश के अनुसार लोकसभा में अनुसूचित जाति के लिए कितनी सीटें आरक्षित है? तो 84 सीटें आरक्षित है, ऑप्शन थ्री करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस देश की सीमा बेल्जियम से लगती है? तो ये आपका जो है लक्समबर्ग की जो सीमा जो है यहाँ पे बेल्जियम से लगती है। नेक्स्ट है, यूरोप के निम्नलिखित में से किस देश को धार्मिक और जातीय पहचान के आधार पर राजनीतिक झगड़े के कारण विघटन का सामना करना पड़ा? तो ये आपका करना पड़ा युगोस्लाविया को, युगोस्लाविया को, ऑप्शन टू आपका करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस देश में सार्वजनिक जीवन में महिलाओं की भागीदारी अधिक है? तो ये आपका है नॉर्वे और स्वीडन, ऑप्शन टू आपका करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा उन देशों उन लोगों को समूह को प्रदर्शित करता है जो चुनाव लड़ने और सरकार में सत्ता हासिल करने के लिए साथ आते हैं? तो वो आपके होते हैं राजनीतिक दल, political parties, option two correct हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी सरकार की एक प्रणाली है जिसे शक्ति एवं केंद्रीय प्राधिकरण और विभिन्न घटक इकाइयों के बीच विभाजित होता होता है देश? तो वो है आपका संघवाद, यानी आपका यहाँ पे फेडरलिज्म जो होगा आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित में से किस देश को लोकतंत्र में समस्याओं का सामना करना पड़ा जब वो मौकेबी व श्वेत अल्पसंख्यकों को दी गई कुछ रियायतों वापस लेने के दबाव डाला गया? तो ये दक्षिण अफ्रीका करेक्ट हो जाएगा ऑप्शन में। निम्नलिखित में से कौन सा लोकतंत्र का सबसे बुनियादी परिणाम है? तो लोकतंत्र का सबसे बुनियादी परिणाम पूछ लिया है, तो ये आपका होगा ऐसी सरकार का निर्माण करना जो नागरिक के प्रति जवाबदेह है और नागरिकों की आवश्यकता और अपेक्षा के प्रति उत्तरदायी है। तो यही ऑप्शन आपका करेक्ट हो जाएगा, बुनियादी परिणाम यही होना चाहिए। निम्नलिखित में से कौन सा तीसरी लहर वाले देशों में से एक था जिस, जिसने 1990 में यानी 1990 में लोकतंत्र जीता? तो वो देश था आपका नेपाल। थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। दक्षिण अफ्रीका में निम्नलिखित में से कौन सा प्रमुख संगठन था यानी ऑर्गेनाइजेशन था जिसके अलावा की अलावा अलगाव की नीति के खिलाफ संघर्ष को नेतृत्व किया था, अलगाव की स्थिति? तो ये आपके थे अफ्रीकी राष्ट्रीय कांग्रेस एएनसी, यानी ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। राज्य, राज्यसभा किसी धन विधेयक को कितने दिनों तक विलंबित कर सकती है? तो राज्यसभा जो है धन विधेयक को चौदह दिनों के लिए विलंबित कर सकती है, आपका ऑप्शन टू करेक्ट हो जाएगा। जब साथी नागरिक या सरकार प्रवर्तनीय अधिकारों का सामना नहीं करते हैं तो हम इसे हमारे अधिकार का उल्लंघन या डैश कहते हैं। तो इससे हम क्या कहते हैं, उल्लंघन करते हैं। लोकसभा चुनाव के लिए भारत को कितने निर्वाचन क्षेत्रों में विभाजित किया जाता है? तो 543 क्षेत्रों में जो है विभाजित किया जाता है। निम्नलिखित में से किस वर्ष में श्रीलंका एक स्वतंत्र देश के रूप में उभरा? तो ये आपका उभरा था 1948 को। 1948 को श्रीलंका जो है स्वतंत्र देश के रूप में उभर के सामने आता है। निम्नलिखित में से किसने संयुक्त राज्य अमेरिका में नागरिक अधिकार आंदोलन का नेतृत्व किया? तो ये किसने किया था? मार्टिन लूथर किंग जूनियर ने। आपका टू ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट आता है भारत में समान पारिश्रमिक अधिनियम ब्लैंक जिससे प्रावधान की प्रावधान की समान काम करने के समान वेतन दिया जाना चाहिए, तो ये आपका लागू हुआ था 1976 को हुआ था। निम्नलिखित में से किसने चुनाव के साथ पार्टियों द्वारा दीवार लेखन पर आधिकारिक रूप से प्रतिबंध लगाया था? तो ये आपका निर्वाचन आयोग ने लगाया था, इलेक्शन कमीशन ने लगाया था। अठारहवीं सदी के फ्रांस में निम्नलिखित में से किसने white is the third estate शीर्षक से एक प्रभावी पुस्तिका लिखी थी? तो ये आपके लिखे थे अब्बे एम्यूअल जोसेफ सी ए सी एस ने, यानी ऑप्शन टू करेक्ट हो जाएगा। जार ने अपने चुनाव के 75 दिनों के भीतर प्रथम ड्यूमा को क्यों बर्खास्त कर दिया? तो इस, इसका कारण था जार जो है नहीं चाहता था कि कोई उसके अधिकार पर सवाल उठाए। ऑप्शन थ्री करेक्ट हो जाएगा।
निम्नलिखित में से किस वर्ष हिटलर जर्मनी का चांसलर बना? वेरी इंपॉर्टेंट, तो ये 1933 को बना। चलिए यहाँ पे देखते हैं, चांसलर बना था हिटलर जो है आपका बना था, कब बना था? तो 1933 को बना था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस स्थान पर डच ने, डच जो उपनिवेशवादी थे ने इंडोनेशिया में वन प्रबंधन शुरू किया? तो जावा में। कहाँ पे? जावा में किया। ऑप्शन फोर आपका करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा देश वियना कांग्रेस का हिस्सा नहीं था? तो वियना कांग्रेस का हिस्सा जो नहीं था वो था आपका स्पेन। खिलाफत समिति का गठन 1919 में भारत के निम्नलिखित में से किस शहर में किया गया? तो ये आपका बम्बई शहर में किया गया। थर्ड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने पहली भारतीय जूट मिल की स्थापना की? तो वो आपका की थी किसने? तो वो आपका की थी सेठ हुकुमचंद ने। आपका सेकंड ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसने अठारहवीं शताब्दी के दौरान अमेरिकी कपास और चीनी बागानों में काम किया था? तो आपका ये किया था अफ्रीका में पकड़े गए गुलाम। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। मार्को पोलो एक ब्लैंक अन्वेषक बारह सौ पंचानबे में वुड ब्लॉक प्रिंटिंग के बारे में ज्ञान के साथ चीनी, चीन लौटे। वो क्या थे? वो एक इटालियन थे। निम्नलिखित में से वह कौन सा सम्राट है जिसने ईसाई धर्म को रोमन साम्राज्य का अधिकार धर्म बनाया? तो वो थे आपके कॉन्स्टेलाइटाइन, कॉन्स्टेटाइन्स जो थे, आपका ऑप्शन फोर करेक्ट हो जाएगा। मेसोपोटामिया के हथियार मुख्य रूप से निम्नलिखित में से किस धातु से बने होते थे? तो इनके हथियार जो है पीतल के, ब्रॉन्ज के बने होते थे। तीसरी शताब्दी ईसा पूर्व में चीन में अपनी प्रजा की रक्षा के लिए बनाई गई किलेबंदी को एक सामान्य रक्षा रचनात्मक यानी रक्षात्मक रूपरेखा को एकीकृत किया जाने लगा, जिससे निम्नलिखित में से किस नाम से जाना जाता है? तो उसे चीन की महान दीवार के नाम से जाना जाता है, यानी ग्रेट वॉल ऑफ चाइना के नाम से जाना जाता है। पेंटिंग मोनालिसा निम्नलिखित में से किस कलाकार द्वारा बनाई गई थी? तो ये आपका जो है लियो, लियोनार्डो दा विंची के द्वारा बनाई गई थी। 1800 में पोप द्वारा निर्मित निम्नलिखित में से किस राजा को पवित्र रोमन सम्राट घोषित किया गया था? तो ये आपका किया गया था शारलेमेन को। किसको? शारलेमेन को घोषित किया गया था। निम्नलिखित में से किस मूल अमेरिकी जनजाति को अमेरिकी राष्ट्रपति एंड्रू जैक्सन जैक्सन ने जबरन बेदखल कर दिया था? तो वो थे आपके चेरोकीज। कौन थे? चेरोकीज। ऑप्शन टू करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा चन्हुदड़ो में हड़प्पा वासियों का सबसे महत्वपूर्ण उद्योग था? तो वो था आपका शिल्प शिल्प जो है उत्पादन, यानी क्राफ्ट प्रोडक्शन। छठी शताब्दी ईसा पूर्व में कितने महाजनपद थे? तो ये आपके जो है सिक्सटीन महाजनपद थे। निम्नलिखित में से किस प्रकार के विवाह में एक महिला की के कई पति होते हैं? तो ये बहुपतित्व जो होते हैं, पॉली पॉलिंड्री में जो है ऐसा देखा जाता है।
जैन परंपरा के अनुसार महावीर से पहले कितने तीर्थकर थे? तो इससे पहले जो है तेईस तीर्थकर थे और महावीर चौबीस तीर्थकर के रूप में सामने आए थे। निम्नलिखित में से किस वर्ष में अल-बरूनी का जन्म वर्तमान उज्बेकिस्तान में हुआ था? तो उन्नीस सौ तिहत्तर ईसा पूर्व में हुआ था, नौ सौ तिहत्तर ईसा पूर्व में हुआ था। बीरसेप निम्नलिखित में से किसके अनुयायी थे? तो ये आपके थे अनुयायी किसके थे? बसवन्ना के जो है अनुयायी थे। निम्नलिखित में से किसने हम्पी के खंडरों की खोज की? तो हम्पी के खंडरों की खोज जो की गई थी कर्नल का कालीन मेजकी के द्वारा की गई थी। निम्नलिखित में से कौन इतिहास आईने अकबरी के लेखक हैं? तो अबुल फजल जो है आईने अकबरी के लेखक हैं। आठ सौ सत्तावन का विद्रोह निम्नलिखित में से किस स्थान से शुरू हुआ था? तो ये आपका शुरू हुआ था मेरठ से। बारडोली में किसान सत्याग्रह निम्नलिखित में से किस वर्ष हुआ? तो बाद बारडोली सत्याग्रह जो हुआ था वो आपका 1928 ईस्वी में हुआ था। नेक्स्ट है आपका, निम्नलिखित में से कौन संविधान सभा के अध्यक्ष थे? तो राजेंद्र प्रसाद जो है संविधान सभा के अध्यक्ष रहे थे। निम्नलिखित में से कौन जैकोबिन क्लब के सदस्य थे? तो जैकोबिन क्लब के सदस्य जो थे वो छोटे दुकानदार थे, कारीगरों थे और दैनिक वेतन भोगी भी थे। तो सभी थे, all of the above correct हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सी घटना 1905 रूस है जिसने विंटर पैलेस में श्रमिकों के एक जुलूस पर पुलिस ने हमला किया जिसमें हंड्रेड श्रमिक मारे गए? तो वो आपके थे रक्त रंजित रविवार, ब्लडी जो है संडे, यानी फोर ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा। फ्रांसीसियों ने फ्रांसीसियों ने पश्चिम अफ्रीका में निम्नलिखित में से कौन सी बागान की स्थापना की थी? तो पश्चिम अफ्रीका में काफ़ी बागान की स्थापना की थी। निम्नलिखित में से कौन सी फसल व्यापक वाणिज्य अनाज खेती के प्रमुख फसल है? तो ये आपकी कौन सी है? तो आपका यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा गेहूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन, विटीकल्चर खेती है। विटीकल्चर किस चीज़ की खेती है? तो अंगूर उगाना और उसकी कटाई करना, यही है विटीकल्चर, यानी अंगूर की खेती है। ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से किस देश में सहकारी खेती सबसे सफल प्रयोग था? तो डेनमार्क, डेनमार्क में। निम्नलिखित में से कौन सी नदी पंजाब से होकर बहती है? तो पंजाब से होकर कौन सी नदी बहती है? तो रावी नदी जो है पंजाब से होकर बहती है। निम्नलिखित में से किस प्रकार की कृषि में खट्टे फलों की खेती बहुत महत्वपूर्ण है? तो ये आपका जो है भूमध्य सागरीय कृषि जो होता है।
ऑप्शन थर्ड करेक्ट हो जाएगा। कौन सा देशांतर भारत के लिए मानक मध्यास्थ रेखा है? तो ये जो है 82 डिग्री एंड 30 मिनट ईस्ट जो है आपका करेक्ट हो जाएगा, यानी आपका ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। आधुनिक खनन क्या है? तो आधुनिक खनन भूतल खनन और भूमिगत खनन दोनों है, यानी ये बोथ है, सरफेस माइनिंग और अंडरग्राउंड माइनिंग दोनों होता है। नेक्स्ट है आपका कोल खोज मॉडल किस देश में पेश किया गया था? तो ये सोवियत संघ ने पेश किया था। पहाड़ियों को ढलानों पर उगाने उगाने के लिए निम्नलिखित में से किस वृक्षारोपण का उपयोग किया जाता है? तो चाय बागान यानी टी प्लांट प्लांटेशन का उपयोग किया जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा स्टेटमेंट करेक्ट है? सही जो है स्टेटमेंट को चुनना है। तो देख सकते हैं वनस्पति को आमतौर पर आग से साफ किया जाता है और राख मिट्टी में उर्वरकता बढ़ाती है, तो ये स्टेटमेंट करेक्ट है। इस प्रकार स्थानांतरित कृषि को स्लेग एंड बर्न कृषि भी कहा जाता है, ये भी सही है। फसलों, बागानों और बगीचे को प्राकृतिक वनस्पति माना जाता है, तो ये गलत है, यानी वन और टू आपका सही होगा, यानी बोथ करेक्ट हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा उष्णकटिबंधीय अफ्रीका में सबसे अधिक पशुधन है? तो ये आपका गाय बैल की जो कैटल होते हैं। निम्नलिखित में से किस प्रकार की खेती यूरोपीय उपनिवेशवादियों द्वारा विकसित की गई थी? तो ये आपका वृक्षारोपण खेती जो थी विकसित की गई थी, प्लांटेशन एग्रीकल्चर। किस प्रकार के उद्योग अन्य उद्योगों के लिए कच्चे माल का उत्पादन करते हैं? तो ये आपके करते हैं बुनियादी उद्योग, बेसिक इंडस्ट्रीज। नेक्स्ट है आपका निम्नलिखित में से कौन सा कृषि आधार उद्योग का जो है उदाहरण नहीं है? तो नहीं वाला जो है आपको चुनाव करना है, तो स्टील मैन्युफैक्चर जो है ये आपका कृषि आधारित नहीं है। कांगड़ा और कुल्लू घाटी भारत के भारत के निम्नलिखित में से किस राज्य में स्थित है? तो ये आपका हिमाचल प्रदेश में स्थित है। निम्नलिखित में से कौन सा गैर आधारभूत उद्योगों का एक उदाहरण नहीं है? तो हाथी दांत जो है आपका गैर आधारभूत उद्योगों का उदाहरण नहीं है। तमिलनाडु में चाय कहाँ उगाई जाती है? तो तमिलनाडु में चाय नीलगिरी पहाड़ियों पर जो है उगाई जाती है। वन आधारित उद्योग का उदाहरण क्या है? तो वन आधारित उद्योग का उदाहरण है लकड़ी, टाइम्बर। ब्लैंक को भारत का सबसे ऊंची पर्वत चोटी के रूप में जाना जाता है, तो कंचनजंगा को जो है जाना जाता है। ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा। लघु हिमालय और शिवालिक के बीच स्थित अनुद्रय घाटी को इस नाम से जाना जाता है, तो उसको किस नाम से जाना जाता है? दून के नाम से जाना जाता है। मानव भूगोल अशांत मनुष्य और अस्थिर पृथ्वी के बीच बदलते संबंधों का अध्ययन है, इस कथन को परिभाषित किया किसने किया? तो इसको किया आपका एल एन सी सैंपल ने। किसने किया? एल एन सी सैंपल ने किया।
खासी पहाड़ियों की दक्षिणी श्रृंखला के किस क्षेत्र में दुनिया में सबसे अधिक औसत वर्षा होती है? तो मासिनराम में होती है। पहला अंतर्राष्ट्रीय पृथ्वी शिखर सम्मेलन कहाँ आयोजित किया गया था? तो ये आपका आयोजित किया गया था ब्राज़ील में। कहाँ? ब्राज़ील में। आदिम मानव समाज और प्रकृति की मजबूत शक्तियों के बीच अंतस्थ क्रिया को कहा गया, क्या कहा गया? उसको कहा गया पर्यावरणीय नियतिवाद। पर्यावरणीय नियतिवाद जो है कहा गया। नव नियतिवाद के संस्थापक कौन थे? तो वो थे ग्रिफिथ टेलर थे। कौन थे? ग्रिफिथ टेलर थे। रुको और जाओ नियतिवाद को इस रूप में भी जाना जाता है। किस रूप में जाना जाता है? तो नव नियतिवाद के रूप में जाना जाता है। ऑप्शन फोर करेक्ट हो जाएगा। तो ये था दोस्तों आपका एसएसटी से जो 75 क्वेश्चन टू मई के शिफ्ट में पूछे गए थे। डिटेल हम लोगों ने क्वेश्चंस को देखा। आपको आइडिया लग गया होगा कि किस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए थे और ये जो आपके क्वेश्चन आपके जो है यहाँ पे बोला जाएगा मॉडरेट टू जो है हार्ड, बिल्कुल मॉडरेट टू हार्ड था दोस्तों। और ये इतना आसान नहीं था कि आप आसानी से इसका आंसर दे सकें। ये आपका जो है मॉडरेट टू हार्ड माना जाएगा। और ये आपका लेवल जो इलेवन ट्वेल्थ के जो एनसीईआरटी बुक आती है जो आपका वर्ल्ड हिस्ट्री से, उससे मैक्सिमम क्वेश्चन पूछे गए हैं। Thanks for watching.